हेलो फ्रेंड्स वेलकॉम टू माई डीवी व्लॉग और मैं आज आपको कबीर के दोह सुनाने जा रही हूं तो चलिए सुरू करते हैं समय पाय फल होत है समय पाय जरी जात समय पाय फल होत है समय पाय जरी जात सदा रहे नहीं एक सी का रहीम पचितात कभी रा का रहीम पचितात तो इसका अर्थ है समय आने पर रक्ष में फल लगता है जड़ने का समय आने पर वह जड़ जाता है सदा किसी भी अवस्था एक जैसी नहीं रहती इसलिए दुख के समय पस्ताना वैर्थ है कभीर जी कहते हैं कि समय आते ही फलो में पेड लगने लगते हैं समय आते ही पेड जड़ने लगते हैं उसी तरह दुख के समय हमें पस्ताना नहीं चाहिए समय आते ही हमें हमारा भी अच्छा होगा हमें पस्ताना नहीं चाहिए तो समय अच्छा होगा तो हमेरे साथ भी अच्छा होगा लेकिन आपको मेहनत करते रहना है आप बैठ जाएंगे हाथ बन करके और बोलेंगे कि समय जिस दिन आएगा उस दिन मेरा अच्छा होगा तो य यहह व्रक्ष में फल लगता है ज्ठाने लगते से पत्ते से इसी तरह लिए पस्ता नहीं होती है कुमार से तू क्यों रोदे मौई माटी कहे कुमार से तू क्यों रोदे मौई एक दिन ऐसा आएगा मैं रोदूंगी तो यह कभीरा मैं रोदूंगी तो इसका अर्थ है कभीर जी कहते हैं मिटी कुमार से कहती है कि आज तो तू मुझे पेरो की नीचे रोद रहा है आज तो तू मुझे पेरो के नीचे रोद रहा है लेकिन एक दिन ऐसा आएगा कि तू मेरे तले होगा अर्थात जीवान में मनुष्य चाहे जितना भी शक्ति साली हो मृत्यू के बाद उसका सरीर मिटी में मिटी हो जाता है ठीक है तो हम जानते हैं हम सक्ति साली है पावा नहीं अपने आप में घमण नहीं करना चाहिए क्योंकि सबका एक दिन यहीं है कि आज तो मुझे पैरों के नीचे रहा है लेकिन एक दिन ऐसा आएगा तुम मेरे तले होगा अर्था जीवन में मनुष्य चाहे जितना भी शक्ति शाली हो मृत्यू के बाद उसका सारी मृत्यू सारी मिटी हो जाता है तो चलिए आज के लिए इतना ही मेरे चैनल को शेयर और हम इसकूल में होते हैं और इसकी मीनिंग उस समय हमें समझ में आती है और नहीं भी आती है तो उतना हम मीनिंग नहीं समझ पाते हैं यह मृत अच्छी है ता प्लेज देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थेंक्यू